इस वीडियो के अंदर हम लोग WordPress का यूज़ करके एक Website क्रिएट करेंगे। जो आज का हमारा टॉपिक है वो है एक हॉर्टिकल्चर के लिए एक Website. बेसिकली ये क्या चीज़ होती है, पेड़ पौधों के ऊपर थोड़ा बहुत रिसर्च करना, उनको उगाना अच्छे तरीके से। बेसिकली ये Agricultural सेक्टर से है, उसके अंदर फ्लावर्स भी आएंगे, सारी चीज़ें आएंगी। तो इसकी डिमांड भी बहुत ज़्यादा होती है इंडिया और बाकी जगह पे भी, यूएस वगैरह में भी। उनके अलग अलग जो चीज़ें होती है ना यहाँ पे, ऑब्वियसली कोई फ्लावर वगैरह बनाएगा तो उसका बाद में बोके बनता है, बाकी सारी चीज़ें बनती है, तो उसको बेचा भी जाता है। तो अगर एक Website के ज़रिए उसको प्रमोट किया जाएगा तो उनका काम अच्छा हो जाएगा। अगर आप चाहें तो इस Website के सारे कंटेंट को चेंज कर सकते हो, सारे इमेज को चेंज करके इसे किसी और टॉपिक के अकॉर्डिंग भी आप यहाँ पे बना सकते हो। अगर आपने कभी कोई कोडिंग नहीं की है, कभी Website नहीं क्रिएट की है, तो भी आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करके बहुत ईजिली इस Website को क्रिएट कर लोगे। क्विकली यहाँ पे हम चेक करते हैं डेमो के ऊपर, ताकि आप यहाँ पे देख सको at the end of this video आप यहाँ पे क्या क्रिएट करने वाले हो। आप देख सकते हो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आपका लोगो है और यहाँ पे राइट हैंड साइड के पास आपके पास यहाँ पे नेव बार यानी कि नेविगेशन मेन्यू है और यहाँ पे एक फ़ोन नंबर आपको देखने को मिलेगा। बैकग्राउंड में एक ग्रे कलर या ब्लैक कलर का ओवरले लगा हुआ है, साथ में एक फ़ोटो है। कुछ टैगलाइन दे सकते हो आप यहाँ पे और यहाँ पे आपके कुछ डिटेल्स पास कर सकते हो जो आप यहाँ पे दिखाना चाहते हो। एक कॉन्टैक्टस का यहाँ पे बटन लगा हुआ है, कोई भी इसके ऊपर क्लिक करेगा तो आपके कॉन्टैक्टस पेज पे आ जाएगा, जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है। पीछे एक बैकग्राउंड में इमेज है, गेट इन टच है, सोशल मीडिया के आइकन्स हैं। क्लिक करने पे आप रीडायरेक्ट करा सकते हो अपने यूट्यूब, इंस्टाग्राम, ट्विटर के ऊपर। यहाँ पर आपका address, phone number, email address है, गूगल में आपका लोकेशन और आपका एक फॉर्म है। कस्टमर जैसे ही इस फॉर्म को फिल करेगा ये डिटेल ईमेल एड्रेस के ऊपर आपको रिसीव हो जाएगा। नीचे एक बेसिक सा फुटर है जो हर एक पेज के ऊपर यहाँ पे लगा हुआ है। अब बात करते हैं यहाँ पे, अगर मैं मेन पेज पे नीचे स्क्रॉल करूँ तो आपने देखा यहाँ भी हमारे पास सोशल मीडिया के आइकन है, लोकेशन है और क्या आप प्रोड्यूस करते हो बेसिकली वो यहाँ पे है। आपके प्रोडक्ट्स हैं, वेजिटेबल हैं, फ्रूट्स हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स हैं। व्यू ऑल प्रोडक्ट के ऊपर अगर आप जाओगे तो उसका एक सेपरेट पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीके से लिखा हुआ है। आप देख सकते हो स्टोरी के बारे में, केमिकल फ्री चीज़ें हैं, फ्रेश है, हेल्दी है, ऑर्गेनिक है। फार्म के यहाँ पे डिटेल्स हैं, आप यहाँ पे एक वीडियो लगा सकते हो। नीचे अगर स्क्रॉल करें तो कुछ और डिटेल्स है आपके पास। क्लाइंट के यहाँ पे फीडबैक है जिन्होंने आपके पास से कभी कोई सामान ख़रीदा है, अब चाहे वो फ्रूट हो, फ्लावर्स हो, डेयरी प्रोडक्ट्स हो, तो वो आप यहाँ पे दिखा सकते हो। एंड नीचे आपका एक कॉमन सा फुटर है, इसके फ़ोन नंबर एंड डिटेल्स को आप अपने अकॉर्डिंग एडिट कर सकते हो। जब मैंने प्रोडक्ट्स के ऊपर क्लिक किया तो उसका पेज ये है, आप देख सकते हो उस चीज़ को, आवर प्रोडक्ट्स। चलो उससे पहले हम यहाँ पे डायरेक्टली स्टेप बाय स्टेप आते हैं, फार्म के पेज पे आते हैं। तो ये हमारा एक फार्म का पेज है, पीछे एक अच्छी सी फ़ोटो लगी हुई है। यहाँ पे अपने डिटेल्स दिखाओगे और कुछ अट्रैक्टिव सी इमेजेस दिखाओगे जिससे ये देखने में थोड़ा सा अच्छा लगे। आपका मिशन, विजन क्या है, मिशन क्या है, वो सारे डिटेल्स, टीम मेंबर्स, वो आप यहाँ पे हाईलाइट कर सकते हो।
सिमिलरली आप क्या प्रोड्यूस करते हो या फिर प्रोडक्ट प्रोडक्ट नाम से आप यहाँ पे एक पेज दिखा सकते हो। और ये डिटेल्स हमने थोड़ा बहुत स्टार्टिंग में देखा, उससे मिलता जुलता है, जैसे कि वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं। सिमिलरली आप कोटेशंस वगैरह और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे दिखा सकते हो। टेस्टिमोनियल्स यानी कि फीडबैक का भी एक सेक्शन यहाँ पे अवेलेबल है। क्लाइंट आपके बारे में क्या कहते हैं वो डिटेल्स आप यहाँ पे लिस्ट कर सकते हो। सिमिलरली आपके पास एक कॉन्टैक्टस का पेज है, वो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखा दिया। तो आज के tutorial के अंदर हम लोग यही Website क्रिएट करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार ज़रूर चैनल के प्लेलिस्ट को जा करके देखें। अब देखिए, इस Website को मैं डायरेक्टली लाइव बनाने वाला हूँ, ऑनलाइन बनाने वाला हूँ डोमेन एंड hosting के ऊपर, क्योंकि ऑब्वियसली आप किसी क्लाइंट को ये बना करके दोगे तो अपने कंप्यूटर तक तो अपनी Website को रखना नहीं है, इसे ऑनलाइन पूरी दुनिया से कोई भी देख सके, राइट। तो इस चीज़ के लिए हमें डोमेन एंड hosting की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। करंटली अगर आपके पास नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करना, आपको दो वीडियो के लिंक मिलेंगे। पहले मैंने ये बता रखा है कि WordPress को अपने ही कंप्यूटर पे कैसे इंस्टॉल करना है, ताकि आप ये सारा काम जो मैं ऑनलाइन करूँगा आप अपने कंप्यूटर के ऊपर भी कर सकते हो। दूसरे वीडियो में मैंने ये बता रखा है इन फ्यूचर आपका मन करता है कि अब इस Website को ऑनलाइन लेकर के आना चाहिए, तो कैसे आप उसका बैकअप फाइल जनरेट करोगे और उसे ऑनलाइन लेकर के आओगे, वो मैंने सेकेंड वीडियो में बता रखा है। तो मेक श्योर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करें। किसी भी Website को बनाने के लिए और उसे ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हमें यहाँ पे दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। एक होता है आपका domain name, दूसरा होता है आपका hosting. अगर आप domainracer डॉट कॉम पे आओगे तो यहाँ पे आपको वो सारी ही सर्विसेज मिल जाती है। यहाँ से आप अपने लिए एक domain name सेलेक्ट कर सकते हो और ऊपर स्क्रॉल करके वेब hosting वाले पेज से आप अपने लिए domain name एंड hosting दोनों सेलेक्ट कर सकते हो। आप यहाँ पे रीड कर सकते हो, आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी, प्योर एसएसडी का डिस्क स्पेस और इन दोनों का कॉम्बिनेशन आपकी Website को 20 टाइम्स फास्टर बनाएगा। एसएसएल सर्टिफिकेट यानी कि H T T P S secure lock का सिंबल आपको मिल जाता है यहाँ पे। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से, जो कि एडवांस तक जाता है two forty nine rupees per month तक। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक Website को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एसएसडी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है, प्रीमियम एसईओ टूल है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन Website को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें अनलिमिटेड है इसी की तरह। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक domain name फ्री मिल जाएगा, अनलिमिटेड Website को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है इसकी तरह अनलिमिटेड। ये एडवांटेज है बहुत बड़ा वेब डिज़ाइनर्स, डेवलपर्स के लिए, आईटी इंडस्ट्री वालों के लिए, फ्रीलांसर्स के लिए, क्योंकि यहाँ पे आप अनलिमिटेड Website को होस्ट कर सकते हो, तो आप काफ़ी अच्छा यहाँ पे अपने business से प्रॉफिट गेन कर सकते हो। इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है, जिसकी मार्केट कॉस्ट अगर आप खरीदने जाओगे तो फोर्टी नाइन डॉलर पर मंथ है, approximately thirty six thirty seven hundred rupees per month. DomainRacer आपको वे तीनों प्लान के अंदर वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। बेसिक प्लान के अंदर आप एक Website को होस्ट कर सकते हो, एक जीबी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जीबी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। यहाँ पे आपको एसईओ टूल फ्री नहीं मिलेगा, आप चाहो तो अलग से खरीद सकते हो, लेकिन फिर वो काफ़ी महंगा पड़ जाएगा। उससे अच्छा तो आप पर्सनल की तरफ जा सकते हो, क्योंकि एसईओ टूल के ज़रिए ये एक एआई बेस्ड टूल है। आप अपनी Website को गूगल के पहले पेज में रैंक करा सकते हो। ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अपने बजट, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो भी आपको अच्छा लगता है और सूटेबल हो आपके लिए, सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं सिल्वर को ऑप्ट कर रहा हूँ। उसको जितने सालों के लिए आप बाय करोगे उतना अच्छा आपको डिस्काउंट मिलेगा। और व्यू मोर पे क्लिक करें। व्यू मोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको एक domain name, उसका एक्सटेंशन सेलेक्ट करके यहाँ पे चेक पे क्लिक करना है। एक बार ये अवेलेबल हो जाता है तो नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू करें। डिटेल्स को रीड आउट करके अगेन कंटिन्यू करें, कंटिन्यू करें। यहाँ से आपको चेक कर लेना आपका hosting करेक्ट है या नहीं है, domain name करेक्ट है या नहीं है। चेंजेस करना हो तो एडिट करें, कुछ एक्स्ट्रा दिखता है तो यहाँ से डिलीट करें। सारा कुछ वेरीफाई करने के बाद चेकआउट पे क्लिक करें और जिस तरीके से आप साइन अप करते हो, ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, उसी तरीके से आपको यहाँ भी साइन अप करना है, ईमेल जनरेट करना है, पासवर्ड जनरेट करना है और अपने ऑर्डर को यहाँ से कंप्लीट कर लेना है। एक बार आपका ऑर्डर सक्सेस हो जाता है तो आप आओगे मेन पेज पे। यहाँ से आपको जाना है लॉगिन के पेज के ऊपर। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद ऑर्डर कंप्लीशन के टाइम पे जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने दिया था वो प्रोवाइड करके सिंपली आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे, जितने भी domain name आपने ऑप्ट किए होंगे, आपको वो यहाँ पे दिख जाएगा। सर्विसेज के ऊपर सिंपली आपको क्लिक करना है और जिस भी डोमेन के ऊपर आपको काम करना हो उसके एक्टिव बटन के ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद राइट हैंड साइड पे नीचे एक ऑप्शन मिलता है आपको log in to cPanel, simply आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये आपका सी पैनल यानी कि कंट्रोल पैनल है। domainracer के वेब hosting servers के अंदर आपको 100 प्लस ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो आप वेब डिज़ाइनिंग डेवलपमेंट के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हो। जैसे ईमेल्स को हैंडल करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जेट बैकअप्स के बहुत सारे ऑप्शंस हैं, फाइल्स को हैंडल करने के लिए ऑप्शंस हैं, एसईओ के टूल्स हैं। हमें करंटली WordPress पे काम करना है तो हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे और हमें यहाँ पे WordPress के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको जाना है नीचे स्क्रॉल डाउन करके इंस्टॉल नाउ के ऊपर सिंपली क्लिक करें। मेक श्योर यहाँ पे H T T P S connection selected हो, आपका करेक्ट domain name हो, डायरेक्टरी आपको खाली रखना है और जो भी आपका WordPress का लेटेस्ट वर्जन दिखता है उसको आपको सेलेक्ट करना है। जब आप WordPress को इंस्टॉल करोगे तो बाद में आपको उसका डैशबोर्ड लॉगिन करना पड़ेगा। उसके लिए एक यूज़र नेम क्रिएट करें, एक पासवर्ड क्रिएट करें। User name and password create करने के बाद यहाँ से इस ईमेल को डिलीट कर दे और अपना करेक्ट ईमेल एड्रेस रखना है, क्योंकि आपको कॉन्टैक्ट फॉर्म का डेटा उसी ईमेल एड्रेस के ऊपर मिलेगा। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और सिंपली आपको इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। तो WordPress यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद आप क्या करोगे, जो भी domain name आपने सेलेक्ट किया था सिंपली आपको उसको ओपन कर लेना है। तो ये हमारा domain name है और ये हमारा WordPress इंस्टॉल होके आया है। बहुत ही बेकार सा एक बेसिक सा थीम होता है ये, हर साल इसका लुक जो है वो चेंज होता रहता है। आप क्या करोगे, हमें WordPress के डैशबोर्ड को लॉगिन करना है। इस चीज़ के लिए आप कर लो अपने domain name को कॉपी और आप चाहें तो पिछले टैब्स को भी कट कर सकते हो। अपने domain name को न्यू टैब पे पेस्ट करें।
स्लैश के बाद आपको लिखना है डब्ल्यू पी माइनस एडमिन, आपका domain name slash W P minus admin लिख करके एंटर प्रेस करें। तो ये आपका WordPress डैशबोर्ड लॉगिन करने के लिए क्रीडेंशियल्स मांग रहा है जो आपने पिछले स्टेप में प्रोवाइड किया होगा, वो यहाँ पे फिल करके सिंपली आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। तो ये WordPress का डैशबोर्ड है जहाँ से हम सारी चीज़ों को परफॉर्म करेंगे। आप चाहें तो इसको कट कर सकते हो, आप जब मर्जी अपने डोमेन को टाइप करके ओपन कर सकते हो। इवन यहाँ पे जो भी आपको लिखा हुआ दिखे इसके ऊपर आप व्यू साइट को भी यहाँ पे न्यू टैब में ओपन कर सकते हो। अगेन आप इस स्टेप के ऊपर पहुँच जाओगे। सबसे पहला काम जो हमें करना है वो ये है कि हमें यहाँ पे अपने Website को क्रिएट करने के लिए कुछ प्लगइन्स को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ से आपको प्लगइन्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको जो भी दिखता है उसको सेलेक्ट करें और यहाँ से हमें उसको डिलीट कर देना है। करंटली इसकी रिक्वायरमेंट हमें नहीं है। इसके बाद आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको सर्च करना है एस्ट्रा। सिंपली आपको ये स्टार्टर टेम्पलेट इसको इंस्टॉल करना है और एस्ट्रा विजिट को भी आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है W P forms lite. W P और फॉर्म्स के बीच में कोई स्पेस नहीं है और सिंपली आपको ये वाला यहाँ से इंस्टॉल करना है। इसके बाद आपको यहाँ से सर्च करना है एलिमेंटर और एलिमेंटर को भी आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। सारे प्लगइन इंस्टॉल होने के बाद लेफ्ट हैंड साइड पे आपको प्लगइन्स में जाना है और यहाँ से इंस्टॉल्ड प्लगइन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। टिक लगाए यहाँ पे बल्क एक्शन में जा करके सिंपली आपको एक्टिवेट करना है और एक ही बार में हम सबको यहाँ पे एक्टिवेट कर लेंगे। प्लगइन एक्टिवेट होने के बाद हमें इस Website के लुक को चेंज करना है। इस चीज़ के लिए हमें जाना पड़ेगा अपीयरेंस और यहाँ से हमें एक थीम जो है वो इंस्टॉल करना पड़ेगा। ऐड न्यू थीम पे क्लिक करें और यहाँ से आपको सर्च करना है एस्ट्रा। इसका लुक जो है वो टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। लुक को इग्नोर करें, स्पेलिंग पे ध्यान देते हुए आपको इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद सिंपली इसको एक्टिवेट करें और यहाँ पे अगर आप अपने Website पे आओगे, इसको रिफ्रेश करोगे तो इसका लुक जो है वो चेंज हो जाएगा। अपने थीम के अलावा जो भी आपको यहाँ पे दिखता है सिंपली उसके ऊपर क्लिक करें और उसको यहाँ से आपको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे अपीयरेंस के अंदर स्टार्टर टेम्पलेट आपको मिलेगा और नीचे भी मिल जाएगा। दोनों में से जहाँ भी आपको सही लगता है उसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ से आपको एलिमेंटर पेज बिल्डर सेलेक्ट कर लेना है। एलिमेंटर आपका एक पेज बिल्डर है, एक प्लगइन है, एक टूल है जिसके ज़रिए आप पेजेस को एडिट कर सकते हो, बिल्ड कर सकते हो और अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हो। और काफ़ी ईजी है इसके थ्रू वेबसाइट्स को क्रिएट करना। और यहाँ से आपको सर्च करना है हॉर्टिकल्चर। ये आएगा आपके सामने। लुक को इग्नोर करें, स्पेलिंग पे ध्यान दें, सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इंपोर्ट कंप्लीट साइट पे क्लिक करें। आप WordPress में इंटरमीडिएटर है, बिगिनर है, एक्सपर्ट है, किसके लिए बना रहे हैं, ये डिटेल्स पास करके इस प्रोसेस के पूरा होने का आपको वेट करना है। तो स्टार्टर टेम्पलेट हमारा इंपोर्ट हो चुका है। आप चाहें तो व्यू साइट कर सकते हो, इवन आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हो, या जो ऑलरेडी आपका domain name है उसको आप टाइप करें, रिफ्रेश करें। यहाँ पे make sure edit with Elementor का ऑप्शन आ रहा हो, अगर नहीं आता है तो इसको कट कर दो और दोबारा यहाँ जा कर के आप अपने साइट को यहाँ से विजिट करोगे।
तो ये हमारा Website का लुक है जो हमने डेमो में चेक किया, उससे मिलता जुलता यहाँ पे बन करके WordPress के ज़रिए और स्टार्टर टेम्पलेट के ज़रिए ऑलरेडी ये बन करके यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब हम बात करते हैं ये my blog, my WordPress website को कैसे सही किया जाए। इसके लिए आप आ जाओ अपने डैशबोर्ड पे, यहाँ से आपको जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर मैं इसको कर रहा हूँ हॉर्टिकल्चर, और अगर आपका कोई टैग लाइन है ब्रांड का तो उसको आप यहाँ प्रोवाइड करें, वरना इसको आप यहाँ से रिमूव करें। नीचे स्क्रॉल करके आपको सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। सेटिंग्स के अंदर एक और ऑप्शन आपको मिलता है पर्मा लिंक्स, इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ से आपको पोस्ट नेम सेलेक्ट करना है। नीचे स्क्रॉल करके सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक करें। इसके बाद अपने Website पे आकर के रिफ्रेश करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपके पास हॉर्टिकल्चर लिखा हुआ आ रहा है। अब हम बात करते हैं कि अगर आपको ये लोगो चेंज करना है तो ये आप कैसे कर सकते हो। इस चीज़ के लिए आप आ जाओ अपने WordPress के डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में आने के बाद आपको जाना है यहाँ से अपीयरेंस पे और यहाँ से आपको जाना है कस्टमाइज़ पे। कस्टमाइज़र ओपन होने के बाद आपको अपना माउस लेकर के जाना है अपने लोगो के ऊपर और जो आपको पेंसिल यानी कि एडिट का सिंबल दिख रहा है सिंपली आपको इसके ऊपर टिक करना है। क्लिक करने के बाद क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड पे दो लोगो आएंगे, एक छोटे स्क्रीन के लिए होता है, एक बड़े स्क्रीन के लिए होता है। आप यहाँ से इसको रिमूव कर सकते हो। इवन आप चेंज लोगो के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ से आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके या सेलेक्ट करके अपने कंप्यूटर से कोई लोगो अपलोड कर सकते हो। मीडिया लाइब्रेरी में जाने के बाद इस थीम के अंदर जो ऑलरेडी इमेजेस होंगी आप उनको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो मैं आ गया अपलोड फाइल पे, मेरे लोगो को मैंने यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप किया, यहाँ प्रीव्यू आने के बाद सेलेक्ट करें। स्किप क्रॉपिंग कर रहा हूँ ताकि एंटायर लोगो हमें देखने को मिले। करंटली नहीं दिख रहा है क्योंकि नीचे भी एक फ़ोटो है, इसको भी मैं यहाँ से चेंज कर रहा हूँ। चूज़ इमेज पे क्लिक करें तो आप देख सकते हो लोगो हमारा यहाँ पे लग चुका है। ऑब्वियसली आपको इस थीम के हिसाब से वाइट कलर का लोगो लगाना पड़ेगा ताकि वो दिखने में अच्छा लगे। नीचे स्क्रॉल करते हैं, ये इसका विड्थ है, अपने अकॉर्डिंग इसको आप कम ज़्यादा करके एडजस्ट करोगे ताकि ये आपको थोड़ा सा देखने में भी अच्छा लगे। इसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे पब्लिश के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करें तो आप चेक कर सकते हो लोगो हमारा यहाँ पे चेंज हो चुका है। अब बात करते हैं जो ऊपर WordPress का लोगो होगा या ग्लोब बना होगा, इसको कैसे आप चेंज कर सकते हो। आप यहीं पे नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको ऑप्शन मिलेगा साइट आइकन, इसके ऊपर क्लिक करें, सेलेक्ट साइट आइकन पे क्लिक करें। ये जनरली एक स्क्वायर इमेज होनी चाहिए है, अगर ये क्रॉप अलाउ करता है तो अच्छी बात है, वरना ये लगेगा नहीं, ठीक है, तो वो ध्यान रखना। तो यहाँ पे आकर के मैं क्रॉप पे क्लिक करता हूँ। सिंपली आपको इसको पब्लिश करना है और अपने Website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करें। आप देख सकते हो जितना भी एरिया स्क्वायर के अंदर फिट आया वो आ चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप इसको भी यहाँ पे चेंज कर सकते हो। अब आप चाहें तो पिछले टैब को कट कर सकते हैं और अपने इस वाले पेज को एक बार रिफ्रेश करें।
रिफ्रेश करने के बाद ऊपर एक ऑप्शन है एडिट विद एलिमेंटर। मैं इसको एलिमेंटर पेज बिल्डर में एक नए टैब में ओपन कर रहा हूँ। ओपन होने के बाद ये जो कंटेंट है ना, ये लेफ्ट में मुझे अच्छा नहीं लग रहा। लेट्स टेक एन एग्जांपल, ये मुझे सेंटर में करना है। तो इस चीज़ के लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख रहे हो सेंटर का ऑप्शन है, इस पर टिक लगा दूंगा। सिमिलरली मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पे और इसको भी मैंने सेंटर किया और इसी तरीके से मैंने इसको भी सेंटर किया। अपडेट पे क्लिक करें। अपडेट होने के बाद अपने Website पे आकर के रिफ्रेश करें तो आप देख सकते हो ये आपका सेंटर में यहाँ पे आ चुका है। इसकी अलाइनमेंट लेफ्ट से प्रॉपर है लेकिन राइट हैंड साइड से बहुत ख़राब दिख रहा है ये। तो या तो इसको सेंटर अलाइन करेंगे, लेकिन हमारे केस में हम लोग इसको जस्टिफाई करेंगे क्योंकि हमारे Website में जगह जगह पे अगर आप देखोगे तो लेफ्ट से सही है लेकिन राइट हैंड साइड से कुछ ज़्यादा ही वो ख़राब आपको देखने को मिलेगा। इन सभी को हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। इस चीज़ के लिए हम लोग यहाँ पे एच टी एम एल के पैराग्राफ टैग का यूज़ करेंगे। आपको टाइप करना है p align equals to justify. ये मैं यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पे आकर के अपने कंटेंट के ऊपर क्लिक करें। यहाँ से आपको जाना है टेक्स्ट वाले पे और इससे पहले आकर के आपको पेस्ट करना है और लास्ट में आकर के आपको अपना पैराग्राफ टैग स्लैश पी के साथ यहाँ से क्लोज करना है। इसके बाद आपको अपडेट पे क्लिक करना है। आप ऑलरेडी देख सकते हो इसकी अलाइनमेंट यहाँ पे प्रॉपर हो चुकी है। अभी जो लर्न मोड है ये मुझे नहीं चाहिए तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे लर्न मोड लिखा हुआ है। मैं इसको कर रहा हूँ कॉन्टैक्ट अस, ठीक है, कॉन्टैक्ट अस मैंने इसको कर दिया है और अपने कॉन्टैक्ट वाले पेज को यहाँ से मैं ओपन कर रहा हूँ। ओपन होने के बाद मैं इसका लिंक कॉपी कर रहा हूँ और इस बटन का जो लिंक है वो मैंने प्रोवाइड कर दिया यहाँ पे। इससे क्या होगा, अब इसके ऊपर क्लिक होने पे मेरा कॉन्टैक्ट अस का जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। नीचे स्क्रॉल करते हैं। अगर आपको ये फेसबुक पे क्लिक होने पे, यूट्यूब पे क्लिक होने पे इसको रीडायरेक्ट कराना है अपने फेसबुक पेज के ऊपर, सिंपली आप इसके ऊपर क्लिक करें। ये रहा आपका फेसबुक, इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ से आपको अपना फेसबुक प्रोफाइल का लिंक पास कर देना है या अपने पेज का लिंक कॉपी करके पास करें। जब आप प्रोफाइल खोलोगे ना तो ऊपर का ये पूरा एरिया कॉपी करके पेस्ट कर देना, रीडायरेक्ट हो जाएगा। इस एड्रेस में कुछ चेंज करना है, यहाँ क्लिक करके डायरेक्ट टाइप कर सकते हो, इवन आप यहाँ से भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आके लास्ट में इसको कर देता हूँ इंडिया। सिंपली अपडेट पे क्लिक करें। इसके बाद इस कंटेंट पे आते हैं अवर प्रोड्यूस। अगर ये प्रोड्यूस की जगह पे आप प्रोडक्ट्स करना चाहते हो तो आप यहाँ पे सिंपली उसको कर सकते हो कि हम क्या प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। व्यू ऑल प्रोड्यूस के ऊपर क्या होगा, बेसिकली ये आपका प्रोड्यूस का पेज खुल जाएगा। तो सिंपली इसको एक न्यू टैब में ओपन करें, इसका यूआरएल यहाँ से कॉपी करें और बटन के ऊपर क्लिक करके इसके लिंक की जगह पे उसको पास करें ताकि क्लिक करने पे आपका वो पेज जो है वो ओपन हो जाए। इस कंटेंट पे क्लिक करें, जो भी आपको टाइप करना है यहाँ पे आप बहुत ईजिली उसको कर सकते हो, वो आपका रिफ्लेक्ट हो जाएगा।
बहुत ईजी है एलिमेंटर के अंदर चीज़ों को एडिट करना। नीचे स्क्रॉल करें, ये फ़ोटो ना पसंद आए तो इसके ऊपर क्लिक करें, चूज़ इमेज पे क्लिक करें, अपलोड कर सकते हो अपनी फ़ोटो को, या फिर मीडिया लाइब्रेरी से भी आप यहाँ पे फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर सकते हो। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मैं इसको टिक लगा रहा हूँ, इंसर्ट मीडिया पे मैंने क्लिक किया तो ये ख़राब आ रहा है क्योंकि एक लैंडस्केप मोड की फ़ोटो थी, बाकी फ़ोटो का रेजोल्यूशन अलग है। तो मेक श्योर आपकी फ़ोटोज़ का जो साइज़ है ना वो भी थोड़ा आप देख करके रखो, वरना इसका एडजस्टमेंट जो है वो ख़राब हो जाएगा। चलो मैं इसको ही लगा देता हूँ यहाँ पे, बट ये ऑलरेडी लगा हुआ था। चलो फिट हो गया अच्छे से। मैं इसको अपडेट पे क्लिक कर रहा हूँ। वेजिटेबल की जगह पे मैं इसको टोमेटो कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कहा टोमेटो, बेसिकली आपको समझाने के लिए है कि आप कंटेंट भी चेंज कर सकते हो। नीचे स्क्रॉल करते हैं और ये भी ख़राब दिख रहा है, ये रीड मोर में राइट क्लिक करके डिलीट मार रहा हूँ। इस पर क्लिक करें, टेक्स्ट पे जाए, पी अलाइन जस्टिफाई वाली लाइन दोबारा पेस्ट करें। यहाँ से इसको कॉपी कर रहा हूँ मैं और पी अलाइन जस्टिफाई वाली लाइन को आपको पेस्ट करके लास्ट में पैराग्राफ क्लोज कर लेना है। अगर आपको ये फ़ोटो चेंज करना है सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके चूज़ इमेज करके इसी तरीके से आप सारी चीज़ों को यहाँ पे चेंज कर सकते हो। इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ मैं और अब चाहते हो कोई वीडियो प्ले हो तो यहाँ पे एक यूट्यूब वीडियो का लिंक आपको पास कर देना है। इसी तरीके से with the help of Elementor page builder आपको इस Website के एक एक एलिमेंट, एक एक कंटेंट को यहाँ पे चेंज करना है। लेट्स टेक एन एग्जांपल, ये बैकग्राउंड में लगी हुई फ़ोटो आपको चेंज करना है तो इस चीज़ के लिए आप आ जाओ एलिमेंटर पे, ये छः डॉट आपको दिखेंगे, इसके ऊपर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आपको जाना है स्टाइल पे, स्टाइल पे जाने के बाद आपको जाना है चूज़ इमेज पे। ये होने के बाद यहाँ से भी सेलेक्ट कर सकते हो, बट मैं अपलोड पे जाके अपनी फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ और प्रीव्यू का आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करना है। तो आप देखोगे जो बैकग्राउंड में फोटोग्राफ थी वो भी यहाँ पे आपका चेंज हो चुका है। अपने Website पे आकर के सिंपली आपको यहाँ से रिफ्रेश करना है तो आप देख सकते हो फोटो हमारा यहाँ पे चेंज, तो आप देख सकते हो बैकग्राउंड फोटो हमारा यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो आप समझ चुके होंगे कि कितना ईजी है इसमें यहाँ पे एडिटिंग को परफॉर्म करना। अब हम बात करते हैं यहाँ पे हम एनिमेशन कैसे लगा सकते हैं। एनिमेशन को लगाने के लिए आप इस एरिया पर टिक लगाओ या फिर इंडिविजुअली भी हर एक को आप एनिमेट कर सकते हो। आप इस पर टिक लगाओगे, एडवांस पे जाओगे, मोशन इफेक्ट पे जाओगे, एंट्रेंस एनिमेशन के अंदर या डिफ़ॉल्ट के अंदर जितने भी ऑप्शन दिखते हैं आपको, ये डिफरेंट डिफरेंट एनिमेशंस हैं। किसी एक के ऊपर क्लिक करें। सिमिलरली मैं इसके ऊपर टिक लगा रहा हूँ, एडवांस पे गया मैं, मोशन इफेक्ट, एंट्रेंस एनिमेशन और यहाँ से मैंने इसको रोल इन प्रोवाइड कर दिया। इस बटन के ऊपर भी मैं यहाँ पे एनिमेशन लगा रहा हूँ। यह होने के बाद आपको अपडेट करना है और इसी प्रोसीजर को फॉलो करके आपको हर एक चीज़ के ऊपर एनिमेशन यहाँ पे परफॉर्म करना है। अपने Website पे आकर के इसको रिफ्रेश करें तो आप चेक कर सकते हो यहाँ पे वो एनिमेट होकर के आ रहा है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कॉन्टैक्टस पेज की। तो ये हमारा कॉन्टैक्टस का पेज है। कोई भी डिटेल चेंज करना हो, कुछ भी चेंज करना हो, पहले उस पेज को ओपन करो, एडिट विद एलिमेंटर में जाओ और आपको जो भी यहाँ चेंज करना हो, जैसे कि एड्रेस आपको चेंज करना है यूएसए की जगह पे मैं लास्ट में इंडिया कर देता हूँ, आप सारा डिटेल चेंज कर सकते हो। फ़ोन नंबर पर टिक लगा रहा हूँ मैं और यहाँ से मैंने इसको कर दिया प्लस नाइन वन और एक फ़ोन नंबर मैं यहाँ पे इसको प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो बहुत ईजी है यहाँ पे चेंजेस को परफॉर्म करना।
आप अपने अकॉर्डिंग सारे changes with the help of Elementor page builder यहाँ पे कर सकते हो। पहले उस पेज को ओपन करो और उसे एडिट विद एलिमेंटर आप यहाँ पे कर लोगे। तो देखा आपने WordPress का यूज़ करके एक Website को क्रिएट करना कितना ज़्यादा आसान है। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करके इस Website को क्रिएट कर लोगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.